सो फाइनली हमारे पास आज iphone 12 आ गया है और कुछ ही दिन पहले हमने iphone 12 pro की भी unboxing की थी। तो अगर आपने वो unboxing नहीं देखी है तो यहाँ पे मैंने कार्ड डाल दिया है, वहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हो। सो देख लेते हैं iphone 12 को, इसकी unboxing और फर्स्ट इंप्रेशंस मुझे कि ये फ़ोन कैसा लगा। तो ये फ़ोन मैं अपने प्राइमरी डिवाइस की तरह यूज़ करूँगा और इसको मैं परमानेंट डिवाइस बनाने वाला हूँ अपना, जो कि मैं मूव कर रहा हूँ अपने बहुत पुराने वन प्लस सिक्स से, जो कि मुझे लगता है काफ़ी अच्छा अपग्रेड होगा। और साथ ही साथ हम बात करेंगे कि iphone 12 और 12 pro में से मैंने 12 ही क्यों चूज़ किया। बाहर के बहुत सारे रिव्यूअर्स ने आपको बताया होगा काफ़ी सारी बातें, बट बाहर की प्राइसिंग और इंडियन प्राइसिंग में काफ़ी फ़र्क है। तो डायरेक्टली Iss video में चलते हैं और देखते हैं। सो गाइज, ये है iphone 12 का बॉक्स। ये मैंने one twenty eight G B purchase किया है because sixty four G B आज की डेट में इनफ ऑब्वियसली नहीं होता। तो इसे हम अनबॉक्स करेंगे। पीछे की तरफ ऑब्वियसली apple वाला स्टाइल है, हल्का सा पील किया, पूरी पन्नी खुल गई और उसके बाद unboxing एक्सपीरियंस काफ़ी प्रोफेशनल और काफ़ी अमेजिंग रहा। बॉक्स को ओपन करेंगे, सेम iphone 12 pro जैसी ही unboxing है इसकी। फ़ोन को ओपन करते ही हमें ब्लैक के अंदर ब्लैक ब्यूटी हमारा iphone 12 हमें देखने को मिल जाता है। इसे साइड में रखेंगे पावर ऑन करके और अंदर हमें देखने को मिल जाती है एक चार्जिंग केबल जो कि USB type C to lightning cable है। और पावर अडेप्टर कहाँ है?
चाबी कहाँ है? चाबी कहाँ है? डाल ली हो क्या चाबी साला सब?
खैर मीम की बात तो अलग है, हमें इन सारे बॉक्सेस में चार्जर देखने को नहीं मिलता जो कि नई iphone 12 की सीरीज़ आई है। तो उसके लिए आपको एक सेपरेट 20 वोट का फास्ट चार्जर परचेज करना होगा जो कि आप apple की साइट से या फिर फ्लिपकार्ट या अमेजोन से उन्नीस सौ रुपये का खरीद सकते हो। तो जैसे कि आप देख सकते हो हमारे पास चार्जर भी आ गया है, इसे भी अनबॉक्स करके दिखा देता हूँ। अनबॉक्स कर देंगे तो इस तरह से आप यूएसबी टाइप सी वाला चार्जर देखने को मिल जाएगा। तो इन सारी चीज़ों को फटाफट साइड कर लेते हैं और हमारे फ़ोन को सेटअप करके आपको दिखा देता हूँ फ़ोन कैसा दिखता है। फ़ोन में सामने की तरफ हमें 6.1 इंचेस की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और ये फॉर्म फैक्टर काफ़ी बढ़िया है। जैसा कि मैंने आपको बताया मैं वन प्लस सिक्स से iphone 12 की तरफ आ रहा हूँ, तो जो वन प्लस सिक्स के अंदर 6.1 इंचेस की डिस्प्ले थी तो वो फ़ोन काफ़ी बड़ा लगता था, मुझे चाहिए था छोटा फॉर्म फैक्टर। उसके लिए iphone 12 ने मुझे काफ़ी इंप्रेस किया क्योंकि वन प्लस सिक्स और iphone 12 दोनों में 6.1 इंचेस की डिस्प्ले है, बट सामने की तरफ देखने में इन हैंड फील iphone 12 का काफ़ी कॉम्पैक्ट लगता है और लगता है iphone 12 काफ़ी छोटा फ़ोन है। तो ये बात मुझे apple की काफ़ी पसंद आई। तो ये थे एक स्क्रीन का कंपैरिजन। अगर हम इस फ़ोन को देखेंगे तो नीचे की तरफ हमें मेन माइक्रोफोन, स्पीकर्स और हमारी लाइटनिंग पोर्ट देखने को मिल जाएगा, जो कि जहाँ से आप चार्जिंग करोगे। राइट साइड पर हमें पावर बटन देखने को मिल जाएगा, लेफ्ट साइड पर अलर्ट स्लाइडर और वॉल्यूम बटन देखने को मिल जाएंगे। साथ ही साथ नीचे की तरफ हमें हमारी सिम ट्रे देखने को मिल जाएगी। ऊपर की तरफ हमें कुछ देखने को नहीं मिलेगा और इन सारी साइड्स पे आपको थोड़े से जो आपको एंटीना बैंड्स भी देखने को मिल जाएंगे। पीछे की तरफ अगर हम देखेंगे तो हमें दो मेगापिक्सल के camera देखने को मिलेंगे, जो कि एक नॉर्मल camera है और दूसरा अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस है और एक फ्लैश है और एक secondary noise cancellation microphone. Apple की ब्रांडिंग है और पीछे की तरफ मैंने लेमिनेशन करा ली है ताकि पीछे की तरफ स्क्रैच ना पड़े, क्योंकि इसकी बैक पे स्क्रैच काफ़ी पड़ते हैं, हालांकि फ्रंट पे भी पड़ते हैं। तो मैं आगे की तरफ टेम्पर्ड और इसका कवर भी परचेज़ करके लगाऊंगा, बट वो अभी नहीं आया था। ऑनलाइन मैंने केवल ये फिल्म मंगाई थी और वो भी मुझसे ठीक से लगी नहीं, तो कोई नहीं, चलो खैर। तो बात कर लेते हैं इस फ़ोन के बारे में। तो ये फ़ोन काफ़ी अमेजिंग है, जैसे मैंने आपको बताया फर्स्ट इंप्रेशंस में काफ़ी बढ़िया लगा। और जो हैवी जो इसकी साइड्स है, फ्लैट एजेस, काफ़ी उन्हें डिस्कस किया कि फ्लैट एजेस क्या सही में प्रैक्टिकल यूज़ में आएगी आज के डेली यूज़ के हिसाब से, तो ऑब्वियसली आएगी। एक चीज़ और, iphone यूज़र्स ये भली भांति जानते हैं कि हम बैक करते हुए लेफ्ट से स्वाइप करते हैं तो उसके अंदर क्या फ्लैट एजेस आपके थंब वगैरह को एज अ शार्प एज आपको देखने को मिलती है, तो बिल्कुल भी नहीं। वहाँ पे आप स्वाइप करोगे तो आपको स्मूथ इंटरफेस देखने को मिलता है, मतलब स्मूथ स्वाइप होता है, आपको ऐसा नहीं लगता कि वहाँ पे शार्प एज है, वहाँ पे ऐसा लगता है कोई स्मूथ एज ही है। तो यहाँ पर बिल्ड पे iphone ने काफ़ी काम किया है। ये फ़ोन काफ़ी लाइट वेट है और वन प्लस सिक्स के कंपेरेटिवली, तो जो मैं इससे पहले यूज़ कर रहा था, और iphone 12 pro के कंपेरेटिवली, दोनों के कंपेरेटिवली iphone 12 काफ़ी लाइट है और काफ़ी यूज़र फ्रेंडली है। User friendly as in like hands के अंदर अच्छा आ जाता है, लाइट वेट है, छोटा फॉर्म फैक्टर है, तो उसके लिए काफ़ी अच्छा फ़ोन रहेगा। साथ साथ iphone 12 pro मैंने इसीलिए नहीं लिया क्योंकि इंडिया में अगर हम प्राइसिंग को कंपेयर करें तो iphone 12 की price one twenty eight G B की एटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ है और iPhone 12 pro one twenty eight G B की प्राइसिंग वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड है। तो price डिफरेंस वहाँ पर थर्टी फाइव थाउजेंड का आ जाता है, जो कि एक काफ़ी मेजर price डिफरेंस है। पर अगर हम बाहर के प्राइजेस देखें, डॉलर वाले प्राइजेस, तो one twenty eight G B eight seven nine dollars का है बाहर और नाइन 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 डॉलर्स का 12 pro, जो कि फ़र्क रह जाता है केवल वन ट्वेंटी डॉलर्स का, जो कि अराउंड अराउंड आठ साढ़े आठ हज़ार रुपये आता है। थोड़ा बहुत आगे पीछे होगा, कन्वर्जन आप देख लेना। बट आठ साढ़े आठ हज़ार रुपये का फ़र्क और इंडिया में पैंतीस हज़ार का फ़र्क, तो ये चीज़ जो है जस्टिफाई नहीं हो पाती। जबकि आपको 12 pro में एक्स्ट्रा क्या देखने को मिलेगा, केवल एक टेलीफोटो लेंस, दो जी बी रैम और थोड़ी सी प्रीमियम फिनिश जो कि एक लीडर सेंसर के साथ आती है। अब आप खुद से सवाल कीजिए कि क्या आप इतनी फ़ोटोज़ खींचते हो कि आप पैंतीस हज़ार रुपये को जस्टिफाई कर पाओगे, जो कि आपको हल्के से बेटर कैमरास देखने को मिल जाते हैं। मेन सेंसर दोनों में ही सेम है, केवल एक टेलीफोटो का फ़र्क है जो कि आपको two X optical zoom provide कर देगा और नॉर्मल एक डे टू डे यूज़र उस फीचर को मेरे अकॉर्डिंग नहीं यूज़ करने वाला। तो इसीलिए मैंने उस चीज़ को सोचते हुए, और iphone की ऑप्टिमाइजेशन काफ़ी अच्छी होती है तो दो जी बी रैम फालतू होना हालांकि एक फ्यूचर प्रूफिंग हो जाती है, बट थर्टी फाइव थाउजेंड के कॉस्ट पे वो हल्की सी दो जी बी रैम मुझे ज़्यादा लगी और इसीलिए iphone 12 की तरफ मैं गया और इसी को मैं अपने परमानेंट डिवाइस की तरह यूज़ करने वाला हूँ।
इसका रिव्यू करेंगे, आपको बताएंगे कि आपको क्या-क्या अच्छा है इसके अंदर और क्या-क्या बेकार है। तो जिसके लिए आप हमारे चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर पुराने जुड़े हैं या फिर नए आए हैं तो इस वीडियो को डेफिनेटली लाइक कीजिए, कमेंट करके अपने विचार जो मैंने आपको बताया iPhone 12 और 12 pro की प्राइसिंग के बारे में, वो मुझे कमेंट सेक्शन में अपने विचार बताइएगा। और मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day.